Hello students, आज हम शुरू करने जा रहे हैं class9thmaths का चैप्टर 1, जिसका नाम है number systems. तो number systems को पढ़ने के लिए आपको पहले थोड़ा सा basic नॉलेज के बारे में होनी चाहिए। तो basic नॉलेज में कुछ पॉइंट्स मैंने आपको यहाँ पर डिनोट किए हुए हैं, इस इनके बारे में सबसे पहले मैं आपको इसकी जानकारी दूंगा। तो सबसे पहले जो हमारा basic में हमने पढ़ना है वो है natural numbers. तो natural numbers के बारे में देखेंगे कि natural numbers होते क्या हैं। तो natural numbers, all the counting numbers means the most basic number system is the system of natural number. कोई भी जो basic जो हमारे number system होते हैं, जो basic number system हमारे होते हैं, जिन्हें हम काउंटिंग नंबर्स भी बोलते हैं, इन्हें बोला जाता है नेचुरल नंबर। जैसे example के लिए अगर देखें तो 1 2 3 एंड इन्फाइनाइटी तक जो भी हमारे नंबर होंगे, all numbers are natural number. और इसे एन से डिनोट किया जाता है, कैपिटल एन से इसे डिनोट किया जाता है। तो इन नंबर्स को हम बोलते हैं natural numbers. इसके बाद जो नेक्स्ट हमारा basic कॉन्सेप्ट हमने क्लियर करना है उसमें आता है whole numbers. तो whole numbers में बच्चों, when the number 0 is included with the system of natural numbers, कि जब जीरो, देखो natural numbers मैंने ये लिखे हुए हैं 1 2 3, जब इस natural numbers में मैं जीरो को इंक्लूड कर देता हूँ, ये मैंने जीरो इंक्लूड कर दिया यहाँ पर, रेड पेन से मैंने इसे अलग से डिनोट किया हुआ है, तो ये नंबर उस, उसके बाद होल नंबर बन जाते हैं। इन नंबर्स को क्या बोलते हैं, whole numbers. जब natural numbers में हम जीरो भी इंक्लूड कर देते हैं तो वो नंबर whole numbers कहलाता है। और इसे हम किससे डिनोट करते हैं, इससे कैपिटल डब्ल्यू से डिनोट किया जाता है। तो हमारे whole numbers में कौन कौन से नंबर हो जाएंगे, 0 1 2 3 4 5 6 7 8, जितने भी हमारे नंबर्स होंगे, ऑल द नंबर्स और इन्फाइनाइटी तक जितने भी नंबर्स होंगे वो सारे नंबर्स हमारे whole numbers कहलाएंगे। अब यहाँ पर थोड़ा सा एक मेन पॉइंट जो आपको यहाँ पर देखना है, एक रिमार्क आपके लिए आता है कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है कि इसमें हम ये कह सकते हैं कि एवरी नेचुरल नंबर, जो भी हमारा नेचुरल नंबर है, जैसे 1 2 3 से हमने स्टार्ट किया हुआ था और इन्फाइनाइटी तक ये गया था, तो every natural number is a whole number. कोई भी जो नेचुरल नंबर होगा, हम कहते हैं कि every natural number is a whole number. तो ये यहाँ पर हम एक बात कह सकते हैं, every natural number is a whole number. जो भी नेचुरल नंबर हमारा होगा वो होल नंबर होता है। And zero is the only whole number, zero is the only whole number which is not a natural number. और जीरो एक ऐसा होल नंबर है जो नेचुरल नंबर नहीं होता है। तो ये दूसरा फैक्ट है हमारे पास, जीरो एक ऐसा होल नंबर है जो नेचुरल नंबर्स नहीं होता है। तो इस तरीके से इसके ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर करने हैं। थर्ड जो हमारा इसमें टॉपिक आता है, जो थर्ड जो basic इसमें आपको पढ़ना है उसमें आता है integers. तो integers में अब हमने क्या किया, हमने सारे के सारे whole numbers ले लिए, डेफिनेशन बाद में देखेंगे, पहले इसे एक बार एक example से समझ लेते हैं।
Zero one two three four five six infinite तक सारे whole numbers हैं। इस whole numbers में अगर मैं natural numbers के नेगेटिव भी ले लूँ, natural numbers के नेगेटिव्स, इसमें देखिए आपके डेफिनेशन में लिखा हुआ है कि when the negatives of all the natural numbers, negatives of negatives of all the natural numbers, all the natural numbers के जब नेगेटिव हम लेते हैं तो ऐसा जब भी सिस्टम हमारा बनता है तो वो सिस्टम हमारा होल नंबर integers कहलाते हैं। वो नंबर, वो सिस्टम क्या कहलाते हैं, integers कहलाते हैं। तो इसे हम डिनोट करते हैं कैपिटल जेड या आई से डिनोट करते हैं। तो ये हमने जीरो वन टू थ्री, ये तो हमारे सारे whole numbers हैं। तो इन whole numbers में हमने क्या कर दिया कि natural numbers के भी हमने नेगेटिव्स भी इसमें इंक्लूड कर दिए हैं। तो तब ये नंबर क्या कहलाएंगे, integers नंबर कहलाते हैं। अब इंटीजर के बाद हम देखते हैं कि integers के बाद types of integers. Types of integer में हम देखते हैं कि types of integer two types होते हैं। जैसे फर्स्ट टाइप जो होता है पॉजिटिव इंटीजर बोलते हैं, फर्स्ट टाइप पॉजिटिव integers, जिसे हम डिनोट किससे करते हैं, जेड प्लस। एंड इसका example क्या हो जाएगा, वन टू थ्री, जो भी हमारे नंबर होंगे वो सारे नंबर हमारे पॉजिटिव integers में आ जाएंगे। और सेम नेगेटिव integers कौन से होंगे, नेगेटिव integers को हम किससे डिनोट करेंगे, जेड माइनस, इससे डिनोट किया जाएगा। And minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, इस तरीके से जितने भी हमारे नंबर्स होंगे माइनस वाले वो सारे हमारे नेगेटिव जो integers होंगे वो नेगेटिव integers के अंदर आ जाएंगे। एंड अब हम नेक्स्ट टॉपिक में थोड़ा सा फोकस करते हैं rational number, जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि rational numbers क्या होते हैं। तो rational number समझने के लिए सबसे पहले अगर देखा जाए तो इसके जो नाम है रेशियो, जो रेशनल जो वर्ड है ये एक रेशियो नंबर से मिलके बना हुआ है। और रेशियो मीन्स होता है किसी भी टू integers का जो रेशियो कैलकुलेट किया जाता है उससे इसका मतलब होता है, मीन्स एक फ्रैक्शन के फॉर्म में इसे हम डिफाइन इजीली कर सकते हैं। तो इसे इसकी जो डेफिनेशन है, डेफिनेशन देख के चलते हैं। A number is called a rational number if it can be written in the form of p upon q. ये देखिए p upon q, p upon q, p is the numerator and q is the denominator. यहाँ पर p हमारा अंश है और q हर है। तो इस तरीके से एक रेशियो के रूप में, एक फॉर्म के, एक फ्रैक्शन के फॉर्म में हम इसे डिनोट कर रहे हैं। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, रेशनल नंबर हो जाएगा। वेयर एक कंडीशन यहाँ पर होती है, p and q हमारे are integers and q is not equal to zero. जो q है वो इसकी वैल्यू जीरो नहीं हो सकती है। बस ये एक कंडीशन है यहाँ पर, इस कंडीशन को आपने सही से अपने माइंड पर रखना है। Q is not equal to zero. जैसे हम example लेके चलते हैं थ्री अपॉन वन, जैसे थ्री है, अगर कोई पूछते हैं अगर कि थ्री कैसा नंबर है, रेशनल नंबर है या नहीं है। तो three is a rational number because कि थ्री को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं, हम इसे थ्री अपॉन वन लिख सकते हैं। You can write three, three three upon one. So three upon one is the form of p upon q, means the value of p is three and value of q is one. तो ये हमारी रैशनल की कंडीशन फुलफिल कर रही है। It means three is a rational number and zero, zero is also a rational number, zero is also a rational number. Twenty two upon seven बहुत कंफ्यूजन करता है, ट्वेंटी टू अपॉन सेवन ये एक रेशनल नंबर है। ये कैसा नंबर है, एक रेशनल नंबर है। Two upon three, two upon three is a rational number. तो इस तरीके से इसके एग्जाम्पल हमारे पास होते हैं। अब नेक्स्ट टॉपिक की ओर चलते हैं, जो टॉपिक का नाम है द नंबर लाइन। तो नंबर लाइन में बहुत इजी है, आपने बहुत तरीके से आपने इसको पढ़ा होगा। number system को डिफाइन करने के लिए नंबर लाइन बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि number system को हम कैसे डिफाइन किया जाता है। देखिए आप इसमें देख सकते हैं ये one two three, one two three, अगर आप इस नंबर्स को आप देखते हैं तो ये नेचुरल नंबर हैं सारे, तो इसको भी हम इसमें नंबर लाइन में डिफाइन कर रहे हैं। अगर यहाँ से स्टार्ट करें जीरो वन टू थ्री, इसे इसे अगर देखा जाए तो ये आप देखें तो ये सारे whole numbers हैं हमारे पास। और अगर ये देखा जाए zero one two three minus one minus two minus three, तो ये integers हैं। तो इस तरीके से पूरा number system एक नंबर लाइन के अंदर डिफाइन हो सकता है, बहुत अच्छे तरीके से इसे एक्सप्लेन किया जा सकता है। और इसी में हमारे रेशनल नंबर भी डिफाइन हो जाते हैं। तो सारे number system हम नंबर लाइन के अंदर डिफाइन कर सकते हैं। और इसमें जो ये मिड पॉइंट होता है, जहाँ पर हमने ये जीरो लिखा हुआ है, इसे ओरिजिन बोला जाता है। एंड राइट साइड की जो भी इसमें वैल्यू होती हैं ये सब पॉजिटिव में जाती हैं, और जो लेफ्ट साइड की जो वैल्यू होती हैं उन्हें हम माइनस में रखते हैं। तो इस तरीके से नंबर नंबर लाइन पे हम नंबर को डिफाइन करते हैं, number system को डिनोट करते हैं। आइए चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की ओर। अब हम चल रहे हैं क्वेश्चन आपके ncrte में एक एग्जांपल है नंबर टू, इसे इसका सॉल्यूशन कैलकुलेट करते हैं। इसके बेस पर आपके एक्सरसाइज में भी क्वेश्चन आने वाले हैं, तो कैसे इसे सॉल्व किया जाएगा आइए चलिए देखते हैं। क्वेश्चन है find five rational numbers between one and two. One and two के बीच में कोई फाइव rationalnumbers कैलकुलेट करके दिखाइए। तो ऐसे करने के दो मेथड हैं हमारे पास। तो पहले फर्स्ट मेथड को पढ़ते हैं, फिर सेकंड मेथड को मेथड को देखते हैं। तो सपोज हम थोड़ी देर के लिए ये मान के चलते हैं कि हमारे पास कोई टू नंबर्स हैं, एक एक्स है और एक वाई है। इन नंबर्स के बीच में मुझे कोई रेशनल नंबर कैलकुलेट करने हैं। तो इसे करने के लिए सबसे ईजी मेथड हमारे पास ये होता है, हम इन दोनों का सम कैलकुलेट करते हैं। इन दोनों का सम कैलकुलेट करेंगे x प्लस वाई और उसे टू से डिवाइड कर देंगे। इस तरीके से इनके बीच में हम रेशनल नंबर कैलकुलेट कर सकते हैं। आइए करके देखते हैं। हमारे पास नंबर है जो x और y की वैल्यू है, x की वैल्यू वन है हमारे पास एंड y की वैल्यू हमारे पास टू है। तो यहाँ पे वैल्यू पुट करके देखते हैं, तो x तो वन plus two upon two, तो ये आ जाएगा हमारे पास थ्री अपॉन टू। तो वन और टू के बीच में हमारा पहला रेशनल नंबर तो आ चुका है। जैसे अगर मैं इसे लिखना चाहूँ, मैंने लिखा यहाँ पर वन एंड टू, इनके बीच में एक रेशनल नंबर हमने कैलकुलेट कर लिया है, उसकी वैल्यू है थ्री अपॉन टू, ये मैंने लिख लिया है। तो अब यहाँ पे हम किस तरीके से ऐसे करेंगे, अब इसमें जो रेशनल नंबर है इन दोनों के बीच में कैलकुलेट करते हैं, तो क्या हो जाएगा, फर्स्ट नंबर एक्स की वैल्यू वन हो जाएगी एंड वाई की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारे पास, the value of y is three upon two. तो ये क्या हो जाएगा, one plus three upon two upon two, two से डिवाइड करना है, तो जाएगा टू वन जा two, two plus three five upon two upon two, तो इसे मल्टीप्लाई किया जाएगा तो ये हो जाएगा फाइव अपॉन फोर, तो ये फाइव अपॉन फोर आ गया। तो फाइव अपॉन फोर हमारे पास वैल्यू आ गई है। तो ये किसके किसके बीच में हमने निकाला अभी, वन और थ्री बाई टू के बीच में हमने वैल्यू निकाली है, इसकी वैल्यू आ गई है फाइव अपॉन फोर और ये टू यहाँ पर इधर रहेगा। अब आप इनके बीच में भी निकाल कैलकुलेट कर सकते हैं, one and five point four के बीच में कैलकुलेट कर सकते हैं, थ्री अपॉइंट टू और टू के बीच में कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आइए करते हैं। अगेन हमें वही प्रोसेस यहाँ पर रिपीट करनी होगी, one plus five upon four इनके बीच में कैलकुलेट करके देखते हैं, one and five upon four के बीच में कैलकुलेट करके देखते हैं, अपॉन टू, तो ये क्या हो जाएगा, वन फोर वन जा four plus five upon four upon two, तो ये आपकी वैल्यू यहाँ पर हो जाएगी four plus five nine upon eight, तो नाइन अपॉन एट, तो नाइन अपॉन एट हमने किसके बीच में बीच में कैलकुलेट कर लिया, one and five upon four के बीच में। तो इस तरीके से जितने भी हमें क्वेश्चन में कितने भी, जैसे हमने वन टू थ्री फोर निकाल दिए हैं, ऐसे ही फाइव रेशनल नंबर कैलकुलेट करना है तो हम इजीली इसे कैलकुलेट कर सकते हैं इस मेथड द्वारा। और एक मेथड अब हमारे पास जो सेकंड मेथड है, आगे दो जो रेशनल नंबर आप कैलकुलेट कर सकते हैं इजीली इसमें। मैं आपको सेकंड जो मेथड है वो बताता हूँ। जो सेकंड मेथड है, सेकंड मेथड, सेकंड मेथड में ये होता है कि इसको हम बोलते हैं वन स्टेप मेथड। तो वन स्टेप मेथड में हमने कैसे कैलकुलेट करना होता है, इसमें जो वैल्यू हमें गिवन होती है उसमें उसका न्यूमरेटर जो होता है, उसका डिनोमिनेटर जो होता है, जैसे वन अपॉइंट टू है, हमने सपोज इसमें फाइव रेशनल नंबर कैलकुलेट करने हैं इनके बीच में, तो हम क्या करेंगे, इसका जो डिनोमिनेटर है उसको क्या बनाएंगे, जो नंबर हमसे पूछे हुए हैं, नंबर में मीन्स फाइव, उसमें प्लस वन ऐड करेंगे और इसको इक्वल टू हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा सिक्स। तो हम क्या करेंगे, इस वन और टू को, जो वन और टू इनके बीच में हमें रेशनल नंबर कैलकुलेट करने हैं, इस वन और टू का जो डिनोमिनेटर है उसको सिक्स रखेंगे। तो वन को डिनोमिनेटर सिक्स के फॉर्म में कैसा लिखा जा सकता है, वन को मैं लिख सकता हूँ सिक्स अपॉन सिक्स, देखो डिनोमिनेटर सिक्स हो गया। टू को मैं कैसे लिख सकता हूँ, टू को मैं लिखता हूँ ट्वेल्व अपॉन सिक्स।
तो बहुत ईजी मेथड है। अब यहाँ से सीधा हमारे पास वैल्यू निकल जाएगी। अब मुझे निकालने हैं six upon six and twelve upon six, इसके बीच में मुझे कैलकुलेट करने हैं तो फाइव रेशनल नंबर। तो ये क्या हो जाएगा, seven upon six, eight upon six, nine upon six, ten upon six, eleven upon six and twelve upon six. देखिए one two three four five, तो ये हमारे आंसर आ गया। तो इस तरीके से वन स्टेप मेथड से हम इसे और इजी तरीके से कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं, अगर हम फर्स्ट, फर्स्ट वाली मेथड को सेकंड वाली मेथड को देखें तो यहाँ पे इनके बीच में थोड़ा सा जो वैल्यू आ रही है वो डिफरेंट आ रही है और यहाँ वैल्यू डिफरेंट आ रही है। इट मीन्स ये है, इसका कहने का मतलब ये है कि किन्हीं भी दो नंबर्स के बीच में जो rationalnumbers होते हैं उनके जो वो इनफाइनाइट होते हैं। Infinite numbers of rationalnumbers हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये बहुत ईजी मेथड है, आपका एक्सरसाइज में भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन आने वाले हैं। आइए अब हम करते हैं exercise 1.1। आइए देखते हैं exercise 1.1 का question number first. Question number first में दिया हुआ है, is zero is, is zero a rational number, can you, you write it in the form p upon q where p and q are integers and q is not equal to 0। सबसे पहला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि zero is a rational number है या नहीं है। तो मैंने जब आपको रेशनल नंबर पढ़ा रहा था तो वहाँ पर मैंने एग्जाम्पल में आपको बताया था कि zero is a rational number. क्यों? Can you write it in the form of p upon q। देखो अगर जीरो, अगर if zero is a rational number तो रेशनल नंबर की डेफिनेशन ये होती है कि वो नंबर, अ, को हम पी अपॉन क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो वही ये कह रहा है कि can you write it in the form of p upon q. वहाँ पर पी और क्यू आपको यहाँ पर डिफाइन किए हुए हैं are integers and q is not equal to zero. तो यस जीरो इज अ, हम लिखेंगे yes zero is a rational number. और पी अपॉन क्यू के फॉर्म में लिखने की बात कर रहा है तो मैंने आपको पहले बताया था कि जीरो को हम लिख सकते हैं जीरो अपॉन वन। तो पी की वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगी जीरो एंड क्यू की वैल्यू हो जाएगी वन। तो ये पी अपॉन क्यू के फॉर्म में आ गया। और यहाँ पर कंडीशन ये होती है कि q is not equal to zero, तो इजीली हम इसे पी अपॉन क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। आप देखते हैं question number second. Question number two में है find six rational number between three and four. तो थ्री एंड फोर के बीच में आपको सिक्स रेशनल नंबर कैलकुलेट करने हैं। तो मैंने आपको बताया था रेशनल नंबर कैलकुलेट करने के हमारे पास दो मेथड हैं। तो फर्स्ट मेथड अगर हम देख लें कि एक्स अपॉन वाई, हमने एक फॉर्मूला दिया था कि one upon two x plus y, x plus y means जिनके बीच में रेशनल नंबर कैलकुलेट करने हैं उन नंबर्स को ले लेते हैं। तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पर थ्री एंड वाई की वैल्यू क्या हो जाएगी फोर। तो यहाँ पर अगर इसकी वैल्यू पुट करी जाए तो one upon two three plus four, seven upon two. तो इस तरीके से पहली हमारी जो इसकी वैल्यू है सेवन अपॉन टू, एक रेशनल नंबर हमारा इसमें कैलकुलेट हो चुका है। अब हम कैलकुलेट कर लेते हैं three and seven upon two के बीच में कैलकुलेट कर लेते हैं। तो हमारे पास फॉर्मूला क्या हो जाएगा, one upon two x plus y, then one upon two value of x three and y ले लेते हैं सेवन अपॉन टू, तो one upon two six plus seven thirteen upon two and this equal to thirteen upon four. तो एक रेशनल नंबर ये भी हमारा कैलकुलेट हो जाएगा। ऐसे ही thirteen upon four and seven upon two के बीच में, अब इस four and seven upon two के बीच में कैलकुलेट कर लेते हैं। तो इसे कैलकुलेट करने के लिए one upon two x plus y, one upon two four plus seven upon two this equal to one upon two eight plus seven upon two fifteen upon four. तो ये भी हमारा इसमें इजीली कैलकुलेट हो जाएगा। इसी तरीके से बहुत सारे, अब आप three and thirteen upon four में कैलकुलेट कर सकते हैं। One upon two x plus y, one upon two three plus thirteen upon four and one upon two twelve plus thirteen upon four this equal to twenty five upon eight. इस तरीके से बहुत सारे नंबर्स में कैलकुलेट कर सकते हैं और आप इजीली इसे कैलकुलेट कर लेंगे। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड में है find five rational number between three upon five and four upon five. तो इसे कैसे करते हैं, इसे आप सेकंड मेथड से थोड़ा सा यूज करके देखते हैं, जो हमने सेकंड में वन स्टेप मेथड बताई थी। तो हमने वहाँ पर बताया था कि आप इसका डिनोमिनेटर सेम कर लीजिए, और डिनोमिनेटर करना कितना है, सपोज हमें कितने फाइव रेशनल नंबर कैलकुलेट करने हैं, तो हम फाइव प्लस वन करेंगे एंड इक्वल टू हो जाएगा सिक्स। तो इसका डिनोमिनेटर हमने सिक्स रखना है दोनों में। तो इसका दोनों में डिनोमिनेटर को सिक्स रखने के लिए हम इसे इजीली लिख सकते हैं थ्री अपॉन फाइव। तो यहाँ मैं सिक्स से मल्टीप्लाई कर लेता हूँ एंड यहाँ भी सिक्स से मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, तो ये हो जाएगा eighteen upon thirty. Same four upon five के लिए multiply six and five multiply six, twenty four upon thirty. तो अब हमने जो कैलकुलेट करना है वो हमने कैलकुलेट करना है eighty upon thirty and twenty four upon thirty, इनके बीच में रेशनल नंबर कैलकुलेट करने हैं। तो धीरे धीरे करके इसमें वन प्लस करते हुए जाइए और लिखते रहिए। तो ये क्या हो जाएगा, Nineteen upon thirty, twenty upon thirty, twenty one upon thirty, twenty two upon thirty and twenty three upon thirty. तो वन टू थ्री फोर फाइव ये रेशनल नंबर हमारे इसमें कैलकुलेट हो गए। तो इस तरीके से सेकंड स्टेप से भी हम इसे इजीली इन क्वेश्चंस को कर सकते हैं। अब देखते हैं लास्ट क्वेश्चन exercise 1.1 का क्वेश्चन नंबर 4। सो क्वेश्चन नंबर 4 को समझने के लिए हमारा, हमारा जो basic वाला कॉन्सेप्ट था उसे हम लेके चल रहे हैं। तो इसमें आपको ट्रू एंड फॉल्स बताने और आपको रीज़न भी इसमें देना है। आपका क्वेश्चन है are the following statements true और false, give reason for your answer. तो इसमें जो पहला पॉइंट है वो कहता है कि एवरी नेचुरल नंबर, जो हमारे नेचुरल नंबर है, every natural number is a whole number, कि जो नेचुरल नंबर हैं वो होल नंबर होते हैं। तो आप देखिए इजीली आप देख सकते हैं, मैंने आपको पहले ही जब मैं इसको बता रहा था तो मैं इसको समझा चुका था, मैंने अब लिखा है कि every natural number is a whole number. देखिए नेचुरल नंबर 1 2 3 हैं तो ये होल नंबर के अंदर हैं, तो ये हम इजीली कह देंगे कि ये ट्रू है कि all the natural numbers are whole numbers. Second जो आपका इसका पोर्शन है, every integer is a whole number. Every integer, every integer is a whole number, ऐसा हो सकता है? नहीं हो सकता, बिकॉज होल नंबर में 0 1 2 3 हमारी ओनली 0 2 पॉजिटिव नंबर्स आ रहे हैं और इंटीजर्स हमारी नेगेटिव वैल्यूज भी होती हैं। तो ये हम सीधा यहाँ पे इजीली बोल देंगे कि ये फॉल्स है, कि integer every, every integer is a whole number नहीं है, ये रॉन्ग है, ठीक है, क्योंकि हमारी जो नेगेटिव वैल्यू है वो होल नंबर्स में नहीं होती हैं। थर्ड पार्ट हमारे पास आता है every rational number, rational number means P upon Q के फॉर्म में जो नंबर्स होते हैं इज ए होल नंबर, कि एक होल नंबर है नहीं है, बिकॉज जो रेशनल नंबर होते हैं जो, अ, देखिए इसमें कहीं भी फ्रैक्शन पी अपॉन क्यू वाला फॉर्म आ रहा है, जैसे टू, ये तो वन अपॉन वन तो ठीक है, पी अपॉन क्यू के फॉर्म में हम लिख सकते हैं, टू को भी वन अपॉन वन के फॉर्म में लिख सकते हैं, बस टू अपॉन थ्री अगर मैं लिख दूँ, बट ये एक रेशनल नंबर है बट होल नंबर नहीं है। Two upon three is a rational number but two upon three is not a whole number, तो ये भी हमारा जो होगा रॉन्ग हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। तो इस तरीके से बच्चों ये हम, ये थी हमारी आज की क्लास जिसमें हमने, अ, इंट्रोडक्शन और कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हुए आपका exercise 1.1 को क्लियर किया है। तो इसी तरीके से हमारे साथ बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नेक्स्ट, अ, वीडियो में हम exercise 1.2 को शामिल करेंगे।